हेलो एवरीवन, स्वागत है हमारे YouTube channel flavours of India में। आज हम बना रहे हैं street food. तो चलिए शुरू करते हैं। ये गर्मियों में कहीं भी आपको खाने के लिए मिल जाएगा। ये चना से बनता है और ये सब सामान है उसके। तो इसके लिए हम खीरा कट कर लिए हैं, कच्चा चना, आलू, उबला चना, प्याज, hari mirch, धनिया, टमाटर और नींबू है। सबको चॉप किया हुआ है। और चलिए हम इसको बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए पहले हम एक बाउल लेंगे, उसमें हम पहले ubala hua chana डालेंगे और फिर हम उसमें कच्चा चना डालते हैं। ये आपका मन है, अगर डालना है तो डालिए, नहीं तो थोड़ा सा डालिए, नहीं तो उबला चना का ही सिर्फ बना सकते हैं। इसमें हम आलू डालेंगे, उबला हुआ है और पीस में कट किया हुआ है। अगर आप वेट लॉस करने के लिए खा रहे हैं तो आलू को स्किप कर सकते हैं। ये खीरा है कटा हुआ, टमाटर बारीक चॉप्ड है, प्याज डालेंगे हम, ग्रीन चिली, अगर आप ग्रीन चिली ज़्यादा खाते हैं तो ज़्यादा डालते हैं और अगर आप कम खाते हैं तो कम डालिए, ये ऑप्शनल है, आप जैसा बनाना चाहते हैं वैसा बना सकते हैं आप। इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम इसमें नमक डाल रहे हैं, bhuna hua jeera, ये भुना हुआ धनिया पाउडर है, ये roasted dry roasted red chilli powder है, ये Kala namak है। अब हम इसको अच्छे से मिला देंगे। अब हम इसमें धनिया डालते हैं। अब हम इसमें भर करके नींबू डालेंगे जी, जो इसका टेस्ट को और भी बढ़ाएगा और बहुत ही अच्छा लगता है ये शाम के समय खाने में, गर्मियों में खास करके। अब हम इसकी प्लेटिंग करते हैं। वैसे तो ये पत्ते पे खाना ज़्यादा अच्छा लगता है। और ये नींबू तैयार है हमारा chana chaat. Thank you.